एक स्पेस्क्राफ्ट को मार्स तक जाने में 6 महीनों का टाइम लगता है लेकिन लाइट इतने फासले को सिरफ 3 मिनट और 2 सेकंड में तैय कर लेती है यानि अगर कोई इंसान फ्यूचर में मार्स पर जाकर रहने लगे तो आपका वहाँ एक वर्सम मेसेज 3 मिनट और 2 सेकंड पात पहुँचेगा और भी जब कोई इंसान वहाँ आपका रिपलाई करेगा तो इसके मेसेज को आप तक आने में भी इतना टाइम लगेगा अभी तो हम जमीन के क्रीपी स्यारे मार्स की बात कर रहे हैं अगर हमें स्मीन के क्रीपी स्टार प्रोक्सिमा संटोरी तक मेसेज को पहुँचाना है तो लाइट के स्पीर से उस मेसेज को वहाँ जाने में 4 साल और 3 मा का टाइम लगेगा और हमारी क्रीपी गलेक्सी एंडरोमेटा पर इस मेसेज को जाने में 25,37,000 साल लग जाएंके अभी तो मैं एक सिगनल की बात कर रहा हूँ जो रोशनी के रफ़तार से ट्रैवल करता है लेकिन अगर हम खुद वहाँ जाने का सोचें तो हम एक करोरो साल लग जाएंके यानि जिन स्टार्स को हम रात को देखते हैं हम वहाँ कभी नहीं जा सकते अब यहाँ सोचने वारी बात ये है कि आखिर ऐसा क्यों है आखिर हम रोशनी के रफ़तार से ज्यादा तेज सफर क्यों नहीं कर सकते आपने कई बार सुना होगा कि अगर हम रोशनी के रफ़तार से चलने लगें तो हमारे लिए बहुत सारे पैराटॉक्स खुल जाएंगे यानि वक्त हमारे लिए बदल जाएगा लेकिन वक्त हमारे लिए क्यों बदलेगा आखिर वह कौन सी चीज है जिससे टाइम के रफ़तार ज्यादा हो जाती है ये अमेजिंग इनफॉर्मेशन आप जानोगे आज की इस वीडियो में तो पूरी वीडियो वाश कीज़ेगा और आप देख रहे हैं आइंस्टाइन के मताबक काइनत में रोशनिक रफ़तार हर चीज की रफ़तार से तेज है लेकिन स्पेस की रफ़तार से नहीं यानि स्पेस की रफ़तार रोशनिक रफ़तार से तेज हो सकती है अगर हम स्पेस को मैनू प्लेर करना सीख लें तो शायद हम लाइट से भी ज्यादा तेज सफर कर सकते हैं 1994 में एक साइस्थान माइकल ने भी ऐसा ही एक आइडिया दिया था जिसका नाम अलकॉबियर ड्राइव था ये ड्राइव अपने पीछे वाली स्पेस को एक्सपेंड करती है और आगे की स्पेस को फ्लैट करती है जिसकी वर्याद से वो ड्राइव रोशनी से तेज सफर कर लेती है लेकिन आज ऐसी मशीन बना पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है क्योंकि इसके लिए हमें बहुत ज्यादा अनरजी और अक्सॉटिक मैटर की जरूरत हो की कई लोगों का कहना है कि स्पेस में वर्म हॉल होता है जिसकी अंदर रोशनी के रफ़तार से भी तेज सफर किया जा सकता है लेकिन अभी ता किसी को भी वर्म हॉल के बारे में कुछ नहीं पता कि वो कहा है या सच में वर्म हॉल है भी या ये सिर्फ साइंस्तानों का अंदाजा है अभी किसी को कुछ नहीं पता कई सालों को स्टेडी के बाद साइंस्तान इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि कोई भी चीज रोशनी के रफ़तार से तेज सफर नहीं कर सकती अगर कोई चीज रोशनिक रफ़तार से सफर करने लगे तो कुजैलिटी का लाट तूट जाएगा आप सोच रहे हों के कुजैलिटी क्या है तो मैं आपको बता दू काइनत में हच चीज की एक रोशनी है जब आप अपने मुबायल को देखते हैं तो उसकी रोशनी को आप तक पहुंचने में कुछ टाइम लगता है ये टाइम कुछ नैनो सेकंड का होता है या फिर उससे भी कम टाइम के इसी डिफरेंस को कुजैलिटी कहते हैं जो रोशनी की रफ़तार की वज़़ा से क्रेट हो रहा है अगर वो लाइट मुबायल से निकल कर आप तक पहुंची ना पाए तो आप मुबायल को देख नहीं पाएंगे यानि रोशनी की वज़़ा से आप मुबायल को देख रहे हैं जो एक कॉस है और जब कॉजैलिटी टूटे की तो काइनत पनने के पाद हमें पता ही नहीं चलेगा कि कौन सी चीज पहले बनी और कौन सी बात में मिसाल के तोर पर इस ग्राफ को देखें जिसमें X एक्सिस स्पेस है और Y एक्सिस टाइम है इसे स्पेस टाइम ग्राफ कहते हैं इस concept को Herman Sainsan ने दिया था अगर हम इस graph पर 45 degree का एक angle बनाते हुए एक city line केंचे तो ये light के speed से space में travel करते हुए एक object को show कर रही है इसे null line कहते है इसकी रफ़तार काइनत में सबसे तेज होती है अगर आप इस diagram को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये light time और space के साथ equal angle बनाती है अब यहाँ 0 degree से 44 degree तक हाल लाइन रोशनी से ज्यादा रफ़तार को show करे की और 46 से 90 के दरमियान हाल लाइन रोशनी से कम रफ़तार को show करे की अब इस diagram में space axis में ये हमारी समीन है इसे हम space में travel करते हुए महसूस नहीं कर सकते इसलिए हम first कर लेते हैं कि ये space में एक ही जगा पर fixed है यानि ये time के axis में move कर रही है और space के axis में move नहीं कर रही अब right side में हम एक और star को first कर लेते हैं जिसका नाम serious है जो हमारी समीन से 8.6 light year की दूरी पर मचूद है जो हमारी समीन से 8.6 light year की दूरी पर मचूद है जमीन के तरह इसकी हरकत भी ज्यादा तेज नहीं हो की तो इसे भी first कर लेते हैं कि ये भी fixed position पर है इसलिए ये भी समीन के तरह time axis पर ही move कर रहा होगा अब by side पर चाने एक तमाका होता है और इसकी रोशनी की रेज समीन के तरह आती है जिसकी वज़ा से हमें बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता है अब हम ये information serious तक पहुंचाना चाहते हैं जिसकी वज़ा से वहां रहने वाले लोगों को कोई नुकसान न पहुंचे और इस तमाके की रेज से पहले ही हमारा message वहां पहुंच जाता है जिसकी वज़ा से वो खुद को इस रेज से बचा लेंगे ये बाद आप जान लें कि यहां हची समीन के हिसाब से देखी जा रही है अब हम सारे events को space axis पर रहते हुए time axis को slice करते हुए देखते हैं यहां सबसे पहले explosion होता है उसके बाद light जमीन से डगराती है और उसी वकत हम अपने message serious की तरफ फेज देते हैं कियोंके हमारे message की रफ़तार रोशनी से तेज है इसलिए तीसरे नमबर पर हमारा message वहां पहुँचा और चोते नमबर पर तमाके की रोशनी वहां पहुँची यहां तक हाद चीज पिलकुल ठीक हो रही है यानि हमने aliens को बचा लिया है जो चीज पहले होनी चाहिए थी वो पहले हो रही है और हर cause का एक effect है जो causality के lag को follow करता है लेकिन मसला तब बनता है जब रोशनी से कम रफ़तार से travel करने वाला एक spaceship को भी इसमें add करते हैं फर्स करते हैं एक spaceship जमीन से निकल कर रोशनी से भी कम रफ़तार से travel करते हुए सीरिय स्टार की तरफ जा रहा है जिसमें कुछ लोग भी बैटे हुए है यानि पहले वाले event को देखने के पाद अब space में कुछ लोग मचूद है अब time axis को इन साइस्टानों के जरिये कारते हैं लेकिं यहां हम जमीन के space axis को नहीं लेंगे बलके रोशनी से कम रफ़तार से सफर करने वाला space craft अपने खुद की axis पर चलेगा जो space craft के time axis और नल लाइन के center में बनने वाले axis के पराबर होगा दूसरी साइड पर हम space axis को consider करते हुए time axis को कारते हैं यहां आप notice करें के यह सबसे पहले थमाका नहीं हो रहा बलके सबसे पहले space से आने वाला message पहुँच रहा है और दूसरे नंबर पर super nova explosion हो रहा है उसके पात तीसरे नंबर पर explosion की light spin पर पहुँचती है और चोते नंबर पर यह light series तक पहुँचती है यानि यहां पर feeder gain को पहले पकर रहा है और batsman ने gain को पात में hit किया है causality का law यह कहता है कि पहले cause होता है उसके पात ही causality का effect देखने को मिलता है लेकिन यहां effect पहले हो रहा है causality पात में दिखाई दे रही है जिसकी वज़ा से यहां causality break होती हुई नजर आ रही है असल में ऐसा रोशनी से तेज मैसेज पेचने की वज़ा से हो रहा है जो causality के law को प्रेक करके time को change कर रहा है वो साइंसान जो रोशनी से कम रफतार वाले spaceship में है उनके हिसाब से serious पर पहुँचा signal batsman है और तमाका पॉलर है वो batsman को short मारते हुए तो देख रहे हैं लेकिन पॉलर ने पॉल फिंका ही नहीं है तो आखर ये पॉल आई तो आई कहां से असल में तमाके के बगैर उसकी information देने वाला message signal होना ही नहीं चाहिए था ये बाद आप जान लें कि काइनत की सबसे तेज़ स्पीड usability की होती है usability से हम हर event को सही time पर देख पाते हैं लेकिन रोशनी से तेज़ स्पीड इसको break कर रही है तो इसका मतलब है कि हम अनसान कभी भी रोशनी से तेज़ सफर नहीं कर सकते जिसकी वज़ा से हम दूर मजूर सियार पर नहीं जा सकते क्योंकि अभी हमारे पास ऐसी कोई भी technology नहीं है जिसकी मदद से हम रोशनी के रफ़तार से travel कर सके वैसे आपके इसके बारे में क्या ख्याल है नीचे comment करके जरूर बताएं वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करने के साथ साथ इसे आगे भी शेयर करें मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में अपना बहुत सारा ख्यार रखे अलाहाफिस